नमस्कार मित्रों, SGKG Studies and SGKG 2.22 YouTube channel पर आपका पुनः हार्दिक अभिनंदन है। नशा मुक्ति अभियान तो आपने सुना ही होगा। किसी भी चीज़ का आवश्यकता से ज़्यादा यूज करना और यूँ कहें कि रूटीन में ढल करके उसको यूज करना नशा कहलाता है। नशा ड्रग का भी होता है, नशा अमीरी की भी होती है, नशा शोहरत की भी होती है और नशा मोबाइल की भी होती है। और वैज्ञानिकों का ये कहना है कि मोबाइल का जो नशा है वो ड्रग के नशे से भी ज़्यादा खतरनाक है, ज़्यादा घातक है, फेटल है, डेंजरस है ये। आज के जो अनुभव हैं वो ये बता रहे हैं कि मोबाइल का नशा ड्रग से भी ज़्यादा घातक है। खत्म हो रही है आंखों की नमी, आंखों की रोशनी मोबाइल को यूज करने से। नशा का मतलब ये होता है कि शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से नुकसान पहुंचे। ये स्मार्टफोन है, ये हमें शारीरिक मानसिक दोनों रूप से नुकसान पहुंचा रहे हैं। और इसीलिए जो ये मोबाइल का जो नशा है, जब हम नशा की बात करते हैं तो एडिक्शन होता है, लंबे समय तक यूज करने वाली बात, time to time requirement basis पे यूज करना टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट है, करना भी चाहिए। लेकिन जब उसके एडिक्ट हो जाए, उसके बिना जीना दुश्वार हो जाए, रात में उसको ऑफ नहीं करेंगे, जहाँ जाएंगे वहाँ पॉकेट में चिपका के रखेंगे, हर दो चार मिनट पर उसको निहारते रहेंगे। ये नशा है। और मोबाइल का नशा जो है ड्रग्स से भी ज़्यादा घातक साबित हो रही है। मोबाइल का अधिक उपयोग करते करते आजकल युवा, वयस्क सहित प्रत्येक आयु वर्ग के व्यक्ति एक नवीन रोग को उत्पन्न करते जा रहे हैं, एक नवीन रोग के तरफ बढ़ते जा रहे हैं। मोबाइल का उपयोग लोगों द्वारा इस हद तक किया जा रहा है कि उनकी आंखें भी शुष्क होती जा रही हैं, ड्राई होती जा रही हैं। जब आई स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट के पास जाते हैं, तो वो कुछ आई ड्रॉप देते हैं, बोले कंप्यूटर ज़्यादा यूज करते हैं, मोबाइल ज़्यादा यूज करते हैं, इसको आंखों में डाला कीजिए, इससे नमी रहेगी। होना ये चाहिए कि थोड़ी थोड़ी देर के बाद से पलकें झपकती रहनी चाहिए। हम मोबाइल में इस तरीके से मशगूल हो जाते हैं, इस तरीके से उसमें बिजी हो जाते हैं, कहाँ पलकें झपकाने का मौका मिलता है? हाँ, पलकें झपकाने का मौका तो मिलता ही नहीं है। और इसलिए आंखें शुष्क हो जाती हैं, ड्राई हो जाती है। Dryness of eye is major disease. यदि बच्चों से मोबाइल ले लिया जाए बड़े तो छोड़ दीजिए, अगर बच्चों से मोबाइल ले लिया जाए या उन्हें मोबाइल उपयोग करने से मना कर दिया जाए, बच्चे आक्रामक आक्रामक हो जाते हैं, जिद करने लगते हैं, गुस्सा करने लगते हैं, मारने पीटने पर उतारू हो जाते हैं। ये स्थिति बन गई है मोबाइल यूजर्स की। अड़ोस पड़ोस के घरों में जाकर के आप देख लीजिए, अपने घरों में भी देख सकते हैं। बच्चों से अगर मोबाइल ले लिया जाए तो बच्चे किस तरीके से वायलेंट होने लगते हैं, किस तरीके से रिजिडिटी क्रिएट करते हैं। नहीं नहीं, मुझे तो मोबाइल चाहिए चाहिए चाहिए, मैं चाहिए। सो मोबाइल का लत जो है, ये मोबाइल का नशा जो है, ये किसी ड्रग के नशे से कम घातक नहीं है। हाँ? जब मथुरा नगरी की बात होती है, भगवान श्री कृष्ण की कर्मस्थली मथुरा, जहाँ पर लोग भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में डूब जाते थे, वो मथुरा जहाँ पर राधा रानी के भावनाओं में विभोर हो जाते थे लोग, वो मथुरा जहाँ की रासलीला में लोग मग्न हुआ करते थे, हो जाया करते थे। अब अब ये लोग मोबाइल के नशे में मानसिक बीमारियों के शिकार होते जा रहे हैं। क्या हो गया लोगों को? हाँ? भगवान श्री कृष्ण की कर्मभूमि, कर्मस्थली मथुरा, आनंद का अथाह सागर मथुरा, मोबाइल के नशे में मानसिक बीमारियों के शिकारी पड़ते जा रहे हैं वहाँ पे। सुनने में यह आश्चर्य ज़रूर लगता है, परंतु सर्वे कुछ ऐसा ही बता रहे हैं। और ये जो इंसिडेंट हम लाए हैं, ये मथुरा का ही इंसिडेंट है। हुआ यह है कि मथुरा शहर में एक एक मानसिक बीमार का रुग्णालय हॉस्पिटल, एक mental hospital, mental asylum hospital खोला गया है। और वहाँ पर अभी देखा गया है कि वहाँ पर छोटे-छोटे बच्चों को ले जा करके और उनकी जो बीमारी पकड़ ली है मोबाइल की, उस बीमारी को दूर करने के लिए वहाँ पर ट्रेनिंग दी जा रही है। वहाँ पर बच्चों को मोबाइल के नशे से मुक्त कराया जा रहा है। <laughs> वहाँ के जो महान महानिदेशक चिकित्सक हैं, उनके तरफ से ये पहल किया गया है और लोग अपने बच्चों को ले जा रहे हैं वहाँ पर कि साहब हमारा बच्चा जो है चौबीस घंटा मोबाइल में लगा रहता है, इसको इस नशे से बाहर निकालिए। वहाँ के जो डायरेक्टर जनरल थे, उन्होंने सीएमओ को कुछ दिन पहले ही लेटर लिखा था कि आत्महत्या की घटनाएँ बढ़ती जा रही हैं, सुसाइडल अटेम्प्ट के घटनाएँ बढ़ते जा रहे हैं, मोबाइल नशा और बढ़ते जा रहा है, मनोविकार उससे बढ़ते जा रहे हैं। इसलिए ऐसे लोगों से परामर्श करके, कंसल्टेशन करके उनको उचित ट्रीटमेंट दिया जाए। ऐसा क्यों उन्होंने लिखा? क्या मोबाइल की लत जो है ड्रग के लत से भी ज़्यादा खतरनाक है, घातक है? अगर है तो इसका बच्चों पर क्या-क्या असर पड़ता है? मोबाइल का नशा शराब और ड्रग वाले नशे से भी बढ़कर है। नोट इट, मोबाइल का जो नशा है वो शराब और ड्रग के नशे से भी बढ़कर है। इसकी वजह से बच्चों में नींद न आना, भूख की कमी, दिमाग पर बुरा असर, आंख खराब होने जैसी समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। और क्या चाहिए? ये जो मानसिक बीमारी है ये शारीरिक बीमारी में भी कन्वर्ट होती नजर आ रही है। नींद न लगना, भूख भी बच्चों को नहीं लगता। अरे मम्मी अभी मेरे पास टाइम नहीं है, अभी मैं पोगो खेल रहा हूँ, अभी मैं पता नहीं क्या क्या कर रहा हूँ। दिमाग पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है, आंख खराब होती जा रही है, ड्राई आई के शिकायत हो रहे हैं। तो यदि किसी व्यक्ति में इस लत के आने से पहले तक मोबाइल के किरदार को देखें तो ये एक ऐसा माध्यम था, मतलब आज के डेट में इसको हम डेंजरस बना दिए, हमने बना दिया। इससे पहले मोबाइल हम यूज करते थे, अब मोबाइल हमें यूज कर रही है। पहले मोबाइल हमारा सर्वेंट हुआ करता था और हम इसके मास्टर हुआ करते थे, अब हम इसके सर्वेंट हो गए हैं और मोबाइल हमारी मास्टर हो गई है। Now I am being controlled by my own mobile. I don't have control over my mobile, my mobile controls my behaviour. मुझे वॉकिंग करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, मुझे किसी से बात करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, मुझे टीवी देखना चाहिए कि नहीं देखना चाहिए, मुझे गाना सुनना चाहिए कि नहीं सुनना चाहिए, मुझे पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए। That is now by dictated and decided by my mobile, smartphone. लेकिन क्या ये शुरू से ही बुरा था? नहीं। इससे पहले कि ये लत बना, इससे पहले कि ये नशा बना, इससे पहले मोबाइल ने हमारे जीवन को अत्यधिक सरल बना दिया था। हम जब चाहते थे अपने नियर एंड डियर से बातें कर लिया करते थे, मैसेज भेज लिया करते थे। ये काम तो झटपट हो जाता था, कितना आसान हो गया था, कितना आसान जीवन हो गया था। फिर धीरे धीरे मोबाइल के फीचर्स बढ़ते गए और जो फ़ोन था वो स्मार्टफोन में कन्वर्ट हो गया। अब, अब उस स्मार्टफोन में ब्लू व्हेल, एक ब्लू व्हेल जैसे खतरनाक गेम जो कभी-कभी बच्चों को डिप्रेशन में ला देता है, अवसाद में ला देता है, और बहुत से बच्चों को आत्महत्या करने के लिए उकसा भी देता है। ऐसे ऐसे भी फीचर आने लगे हैं। इसको नशा ना कहेंगे तो क्या कहेंगे? जो जान ले ले वो नशा नहीं तो क्या है? हमें अपने नौनिहालों को, हमें हमें अपने बच्चों को, हमें अपने देश के इन कर्णधारों को मोबाइल नाम के इस नशे से मुक्त करने की आवश्यकता है। चाहे वो मेरे घर के बच्चे हों, चाहे आपके घर के बच्चे हों। कंट्रोल करना है, उसके अल्टरनेट ढूँढने हैं हमें। अगर मूवी देखनी है, टीवी में देख लीजिए, स्मार्ट टीवी आजकल आ गई है। गाना सुनने हैं, टीवी से सुन लीजिए, रेडियो से सुन लीजिए, सीडी प्लेयर चला लीजिए। वार्ता करनी है, मोबाइल से कर लीजिए, नहीं तो घर में फ़ोन रखा है उससे कर लीजिए, है ना। धीरे धीरे इसका सब्स्टिट्यूट हमें ढूंढना है। अगर हम सब्स्टिट्यूट नहीं ढूंढे तो इस मोबाइल नाम के नशे में हमारी आने वाली पीढ़ी कुछ इस तरीके से डूब जाएगी कि वहाँ से निकल पाना दूभर हो जाएगा। सो इस मोबाइल के नशे से हमें अपने आप को भी बचाना है, अपने आने वाली पीढ़ी को भी बचाना है। आज के प्रेरक प्रसंग, ये तीन चीज़ें ऐसी होती हैं, तीन चीज़ें, सिर्फ तीन चीज़ें हम ये कह लें, सिर्फ तीन चीज़ें ज़िंदगी का सुकून छीनने के लिए पर्याप्त है, सफिशियंट है। क्या क्या है? झूठा प्यार, मतलबी यार और पंचायती रिश्तेदार। ये तीन चीज़ें काफ़ी है ज़िंदगी का सुकून छीनने के लिए। क्या क्या हमने कहा? झूठा प्यार या एक तरफा प्यार, मतलबी यार और पंचायती रिश्तेदार। ये तीन चीज़ें हमारे जीवन के सुकून छीनने के लिए पर्याप्त हैं। और चौथी चीज़ जो है वो आज की मोबाइल आ गई है। सो इससे होशियार रहने की आवश्यकता है। मोबाइल को एज ए सर्वेंट यूज करना है, एज ए मास्टर नहीं। We will be the master and mobile should be the servant. We should not be servant of the mobile. इसका हमें ध्यान रखना है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्रेरक प्रसंग के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।